हेलो गाइज, एक न्यू वीडियो में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, जब भी आप अपने YouTube channel पर वीडियो अपलोड करते हो, वीडियो अपलोड करने के बाद आप अपनी वीडियो के views को काउंट करने लगते हो। आप हर एक दो मिनट बाद अपनी वीडियो को रिफ्रेश करते हो और चेक करते हो आपकी वीडियो पर कितने views आ गए। लेकिन दोस्तों होता क्या है, आपकी वीडियो पर views कितने आते हैं, पांच या फिर दस या फिर मैक्सिमम बीस views आते हैं। ज्यादा होता है तो पचास साठ views आकर आपकी वीडियो पर views आने बंद हो जाते हैं, views रुक जाते हैं, जिसके बाद आप हताश और निराश हो जाते हो। कुछ दिन बाद आप डिमोटिवेट होकर YouTube पर काम करना छोड़ देते हो। लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हो 99% जो न्यू यूट्यूबर्स होते हैं उनको ये नहीं पता होता अपनी वीडियो को बूस्ट किस तरह किया जाता है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा, जो बड़े यूट्यूबर्स होते हैं जिनके यूट्यूब चैनल पर अच्छे खासे सब्सक्राइबर्स होते हैं, उनको अपनी वीडियो को बूस्ट करने की जरूरत नहीं होती। उनकी वीडियो पर ऐसे ही views आ जाते हैं क्योंकि उनके पास पहले से ही ऑडियंस होती है। लेकिन जो न्यू यूट्यूब चैनल्स होते हैं उनको अपने यूट्यूब चैनल पर बहुत कुछ करना होता है अपनी वीडियो पर views इंक्रीज करने के लिए और अपने यूट्यूब चैनल को बूस्ट करने के लिए। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको एक नहीं दो ऐसे तरीके बताने वाला हूं जिनकी मदद से आप अपनी वीडियो को बूस्ट कर सकते हो और अपनी वीडियो पर views इंक्रीज कर सकते हो, जिसके बाद आपका YouTube चैनल भी ग्रो होगा और आपके YouTube चैनल पर भी तेजी से सब्सक्राइबर इंक्रीज होंगे। तो आज की यह वीडियो हमेशा की तरह इंटरेस्टिंग होने के साथ साथ नॉलेजफुल होने वाली है। आप इस वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिए। और दोस्तों हमेशा मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहती है, अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजिए, जिससे कि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं दो ऐसे तरीकों के बारे में जिनकी मदद से आप अपनी वीडियो को बूस्ट कर सकते हो। दोस्तों यहां पर आप देख पा रहे हो मेरे बैक साइड में, यहां पर मैंने अपने डिजिटल बोर्ड को ओपन किया हुआ है और यहां पर मैं आपको सब कुछ विद प्रूफ दिखाने वाला हूं। यहां पर मैं अपने YouTube चैनल को ओपन कर लेता हूं। आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने YouTube चैनल को क्रोम ब्राउजर में ओपन करना है। क्रोम ब्राउजर में ओपन करने के बाद आपको YouTube स्टूडियो को क्रोम ब्राउजर में ओपन करना है। तो यहां पर मैं अभी YouTube स्टूडियो को ओपन कर लेता हूं। ओपन करने के बाद दोस्तों यहां पर आप देख पा रहे हो मेरा YouTube चैनल यहां पर ओपन हो चुका है। उसके बाद आपको यहां पर एक ऑप्शन मिलता है कंटेंट का, इस पर आपको क्लिक करना है। कंटेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद जो आपने रिसेंटली वीडियो अपलोड की है उसको यहां पर आपको ओपन करना है। इस वीडियो को ओपन करने के बाद यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलता है एनालिटिक्स का, इस पर आपको क्लिक करना है। एनालिटिक्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको पहले तरीके के बारे में यहां पर जानकारी देना चाहूंगा। पहला जो तरीका है जिसकी मदद से आप अपनी वीडियो को बूस्ट कर सकते हो, तो यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलता है रीच वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। रीच वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहां पर आप देख पा रहे हो इस वीडियो पर 2800 का अप्रॉक्स views आ चुके हैं। इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट यहां पर 9.2% है और इंप्रेशन यहां पर 26,600 का अप्रॉक्स आ चुके हैं। तो यहां पर आपको रीच वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको नीचे स्लाइड करना है। नीचे स्लाइड करने के बाद यहां पर आपको कई सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलता है यूट्यूब सर्च टर्म्स। यहां पर आपको यूट्यूब सर्च टर्म पर क्लिक करना है, क्योंकि यहां पर मैंने अपने डिजिटल बोर्ड में ओपन किया हुआ है तो यहां पर सी मोर का ऑप्शन आएगा, लेकिन आपके मोबाइल फोन में आपको यूट्यूब सर्च टर्म पर क्लिक करना है। मैंने यहां पर सी मोर पर क्लिक कर दिया है। सी मोर पर क्लिक करने के बाद यहां पर दोस्तों आप देख पा रहे हो इस वीडियो पर जो भी views आए हैं, जिन भी टैग्स की मदद से इस वीडियो पर views आए हुए हैं वो सभी टैग्स यहां पर आपको देखने को मिलते हैं। अगर आपकी वीडियो पर 20 से 30 views आते हैं तो आपको ये सब कुछ 12 से 13 घंटे बाद आपको करना है। आपको ऐसा नहीं कि अभी आपने वीडियो अपलोड की और तुरंत आपने ये काम कर लिया, तो आपको कोई भी YouTube search term में कीवर्ड्स देखने को नहीं मिलता, कोई भी टैग्स आपको देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप ये सब 12 से 13 घंटे बाद ट्राई करते हो तो आपको बहुत सारे कीवर्ड्स यहां पर देखने को मिलते हैं। जो भी आपकी वीडियो पर चाहे 10 views आए हुए हैं या फिर 20 views आए हुए हैं, वो सभी views किसी ना किसी कीवर्ड की मदद से आते हैं। तो इसलिए आपको कम से कम 12 घंटे का वेट करना है और उसके बाद आपको इस तरीके को अप्लाई करना है। यहां पर आपको क्या करना है दोस्तों, जो भी आपको कीवर्ड यहां पर देखने को मिलेंगे सभी को आपको एक एक करके नोट करना है। नोट करने के बाद आपको ये सभी कीवर्ड्स एक एक करके अपनी वीडियो के टैग सेक्शन में ऐड करने हैं। अगर यहां से आप स्क्रीनशॉट लेना चाहो, स्क्रीनशॉट लेकर भी आप इन कीवर्ड्स को कॉपी कर सकते हो। आपको टेक्स्ट ऑन स्क्रीनशॉट इस एप्लीकेशन का यूज करना होगा। अगर आप में से बहुत सारे लोग पहले से जानते हैं तो वेल एंड गुड है, वरना इस एप्लीकेशन को आप अपने मोबाइल फोन के प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हो और इस एप्लीकेशन में आपको अपना स्क्रीनशॉट ऐड करना है और वहां पर आप सभी कीवर्ड्स को आसानी से कॉपी कर सकते हो। वरना आप यहां पर एक एक कीवर्ड को नोट कीजिए और उसके बाद अपनी वीडियो के टैग सेक्शन में ऐड कर सकते हो। टैग सेक्शन में ऐड करने के बाद ये सभी कीवर्ड्स आपको अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी ऐड करने हैं। ये काम आपको 12 से 13 घंटे बाद करना है। अगर आप इस काम को प्रॉपर तरीके से करते हो, हर वीडियो में आप करते हो, तो आपको इस तरीके का जो रिजल्ट है वो 2 से 3 घंटे के बाद देखने को मिल जाता है। तो पहला तो ये तरीका है जो आपको अपनी वीडियो को पब्लिक करने के बाद 12 से 13 घंटे बाद अप्लाई करना है। तो ये तरीका उम्मीद है आपको अच्छे से समझ आया होगा। अब हम जानते हैं दोस्तों सेकंड तरीके के बारे में, जो आपको अपनी वीडियो को पब्लिक करने के बाद कम से कम 5 से 7 मिनट बाद तुरंत आपको करना है। 5 से 7 मिनट आपको वेट करना है और उसके बाद आपको ये सेकंड तरीका अप्लाई करना है। इसके लिए आपको अपने YouTube channel की सेटिंग्स पर क्लिक करना है। सेटिंग्स पर क्लिक करने के बाद यहां पर कई सारे ऑप्शन आपके सामने ओपन हो जाएंगे और यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलता है चैनल वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। चैनल वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलता है कीवर्ड्स का। इस वाले ऑप्शन को आपको यहां पर ओपन करना है। इसमें आपको क्या करना है आप ध्यान से यहां पर जान लीजिए। जो भी टाइटल आपने अपनी वीडियो का लगाया है वो टाइटल आपको वहां से कॉपी करना है। जैसे कि अगर आपने टाइटल में दो तरीके के कीवर्ड्स को ऐड किया है, यहां पर एक छोटा सा एग्जांपल आपको मैं देना चाहूंगा, जैसे कि views kaise badhaye या फिर YouTube चैनल पर views kaise badhaye, दो कीवर्ड्स हो गए, दो यहां पर टाइटल ऐड करके आपने एक टाइटल तैयार किया। तो यहां पर आपको views kaise badhaye इसको अलग से यहां पर पेस्ट करना है और views kaise badhaye YouTube पर इसको आपको अलग से कॉपी कर कर यहां पर आपको पेस्ट करना है। तो आपको अपनी वीडियो का जो भी टाइटल आपने रखा है कंप्लीट टाइटल आपको यहां पर पेस्ट करना है। यह काम आपको अपनी वीडियो को अपलोड करने के बाद 5 से 7 मिनट बाद आपको करना है। और ये आपको कब तक रहने देना है वो मैं आपको बता देता हूं। जब भी आप अपनी वीडियो अपलोड करो 5 से 6 मिनट बाद आपको ये तरीका अप्लाई करना है। उसके बाद जब आप नेक्स्ट वीडियो अपलोड करो तो आपको ये टाइटल यहां से डिलीट करना है, जो पहले वाला टाइटल यहां पर आपने पेस्ट किया है, और जो न्यू वाली वीडियो आपने अपलोड की है उसका टाइटल यहां पर आपको अगेन पेस्ट कर देना है और पहली वाली वीडियो का टाइटल यहां से आपको डिलीट करना है।
इस तरह से आपको इस तरीके को लगातार अप्लाई करना है, लगातार यूज करना है। मैं आपको फिर से कहना चाहूंगा दोस्तों, जो बड़े YouTube चैनल होते हैं उनको ऐसे किसी भी तरीके की यूज करने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि उनके पास पहले से ऑडियंस होती है जिनकी मदद से उनकी वीडियो बूस्ट हो जाती है। लेकिन जो न्यू YouTube चैनल्स होते हैं उनको बहुत सारे तरीकों को अप्लाई करना होता है अपनी वीडियो को बूस्ट करने के लिए। तो आपको ये सेकंड तरीका इस तरह से अप्लाई करना है और यहां पर आपको सेव पर क्लिक करके यहां से इसको सेव कर देना है। ये दो तरीके हो गए, दोनों काफी इंपॉर्टेंट तरीके हैं। और दोस्तों मैं यहां पर आपको अपने एक्सपीरियंस के बेस पे एक तीसरा तरीका यहां पर और ऐड करना चाहूंगा। वो होता है जो भी आपने अपनी वीडियो का थंबनेल बनाया है उसमें आपको थोड़ा सा चेंज करना होता है। आपको क्या करना होता है मैं आपको बताना चाहूंगा। जो सीटीआर होता है, एक सीटीआर होता है रेवेन्यू का, जो भी आपकी इनकम होती है, और एक सीटीआर होता है जो भी आपकी वीडियो पर views आते हैं, जो भी आपकी वीडियो पर इंप्रेशन होते हैं। सीटीआर की फुल फॉर्म होती है क्लिक थ्रू रेट। जो भी आपकी वीडियो पर इंप्रेशन आते हैं, कितने लोगों ने क्लिक किया आपकी वीडियो को देखने के लिए। तो यहां पर आपको क्या करना है, अगर आपकी वीडियो का सीटीआर, यहां पर मैं आपको एक वीडियो को ओपन करके दिखा देता हूं सीटीआर क्या होता है। जैसे कि मैंने जो रिसेंटली वीडियो अपलोड की है इसको यहां पर मैं ओपन करता हूं और यहां पर मैं एनालिटिक्स को ओपन कर लेता हूं। एनालिटिक्स को ओपन करने के बाद यहां पर मैं रीच पर क्लिक करता हूं। दोस्तों यहां पर आप देख पा रहे हो इस वीडियो का जो मेरा सीटीआर है, इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट, यहां पर आप देख पा रहे हो 9.2% है। तो यहां पर आपको ये याद रखना है, अगर आपकी वीडियो का ये वाला जो सीटीआर होता है अगर ये 5% से डाउन चला जाता है तो आपको अपनी वीडियो के थंबनेल को चेंज करना है। ये काम भी आपको कम से कम 24 घंटे के बाद करना है। आपको 24 घंटा वेट करना है और उसके बाद आपको अपना सीटीआर चेक करना है। अगर सीटीआर आपका 5% से डाउन चला जाता है तो आपको अपनी वीडियो के थंबनेल को चेंज करना होगा। और दोस्तों यहां पर मैं आपको अपनी तरफ से अपने एक्सपीरियंस के बेस पे एक एडवाइस देना चाहूंगा। स्टार्टिंग में आप जितना हो सके अपनी वीडियो के थंबनेल को क्लिक बेट बनाइए, ज्यादा से ज्यादा कोशिश कीजिए, जितना ज्यादा आपकी वीडियो का थंबनेल क्लिक बेट होगा उतने ज्यादा views आपकी वीडियो पर आने के चांस होंगे। लेकिन यहां पर यह याद रखिए, आप मिसलीडिंग यहां पर थंबनेल मत बनाइए। जो भी टॉपिक आपने अपनी वीडियो में बताया है उसी के रिगार्डिंग आपको एक क्लिक बेट थंबनेल बनाना है। बाद में जब आपका यूट्यूब चैनल ग्रो हो जाता है उसके बाद अगर आप कम क्लिक बेट करते हो तब भी चलता है, लेकिन स्टार्टिंग में अपने यूट्यूब चैनल को ग्रो करने के लिए काफी ज्यादा आपको क्लिक बेट थंबनेल बनाना होगा। दोस्तों आप सभी जानते हो ये कंपटीशन का दौर है और इस समय YouTube पर अपने YouTube चैनल को ग्रो करना इतना भी आसान नहीं है। दोस्तों ये तीन तरीके मैंने आपको बताए, अगर आप इन तरीकों का प्रॉपर तरीके से यूज करते हो, प्रॉपर तरीके से इनको फॉलो करते हो तो 100% आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो उम्मीद है दोस्तों आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। इसी तरह की इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल वीडियो के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजिए, जिससे कि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों फिर से एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।